हेलो स्टूडेंट्स, तो डिस्कस करते हैं एक और numerical problem error and measurement से, और ये कुछ अलग क्वेश्चन है, आइए इसको डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन है कि diameter of a solid sphere is six plus minus zero point two centimetre, find percentage errors of surface area and volume of sphere. तो एक स्फेयर है, इसका डायमीटर यहाँ पर गिवन है और जो डायमीटर यहाँ पर दिया हुआ है d is equal to six plus minus zero point two, ये सेंटीमीटर इसमें दिया हुआ है। तो इसके सरफेस एरिया और वॉल्यूम में हमें परसेंटेज एरर निकालनी है। तो जो सरफेस एरिया है उसका फॉर्मूला एक तरीके से सॉलिड स्फीयर के लिए फोर पाई आर स्क्वायर होता है। अगर आर इसकी रेडियस है, इसको हम डायमीटर में चेंज कर सकते हैं, क्योंकि आर इज इक्वल टू, अगर डायमीटर इसका डी है तो r is equal to d by two, इसको जब यहाँ पर कन्वर्ट करेंगे तो ये एक तरीके से पाई डी स्क्वायर यहाँ से एरिया आ जाएगा। और इसी प्रकार जो वॉल्यूम होता है वो हम जानते हैं कि ये होता है four upon three pi r की क्यूब, एक तरीके से ये होता है। तो आर यहाँ पर आ जाएगा एक तरीके से डी बाई टू यहाँ पर रखेंगे, तो जब यहाँ पर हम डी बाई टू रखेंगे तो इसी प्रकार यहाँ पर ये फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। तो फोर अपॉन में थ्री पाई और आर को रखेंगे डी बाई टू और इसके क्यूब करेंगे तो यहाँ से ये आ जाएगा फोर अपॉन थ्री पाई और यहाँ से डी क्यूब अपॉन में ये हो जाएगा यहाँ से एट, तो यहाँ से ये टू, तो वन अपॉन में सिक्स पाई डी क्यूब, ये इसका वॉल्यूम यहाँ से आएगा। तो ये फॉर्मूले हमने इसमें कन्वर्ट कर दिए। लेकिन अब हमारा काम आता है कि इन फॉर्मूले को हम परसेंटेज एरर में कैसे कन्वर्ट करें। इसको परसेंटेज एरर में निकालनी है तो लिखेंगे डेल्टा ए अपॉन में ए इंटू में हंड्रेड, तो ये पाई तो एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो यहाँ से ये डायमीटर की टर्म में आ जाएगा टू डेल्टा डी अपॉन में डी इंटू में हंड्रेड, ये ये इस तरह से। तो यहाँ पर हम एरिया में परसेंटेज एरर फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर टू लिखेंगे, ये तो है, और ये डेल्टा डी, डेल्टा डी एक तरीके से यहाँ पर ये ये है जीरो पॉइंट टू और डी यहाँ पर है सिक्स, ये एक तरीके से डी है और ये एक तरीके से यहाँ पर जो दिखाया गया ये है। तो अगर इसको हम इस तरह से लिखें तो ये उसका ये वाला है परसेंटेज एरर के साथ, इंटू में क्या हंड्रेड ये होगा। इसको हल करेंगे और हल करने के बाद इसको यहाँ से टू थ्री ज़ा पॉइंट यहाँ से ऐसे करेंगे, वो ये यहाँ से चला जाएगा, तो six point six seven percent के आसपास यहाँ से ये एरिया के अंदर परसेंटेज एरर आप इस तरह से निकाल सकते हो। वॉल्यूम को भी इस तरह से कन्वर्ट करेंगे तो डेल्टा वी अपॉन में वी इंटू में हंड्रेड और is equal to one upon यहाँ पर होगा, आ, क्योंकि जो नंबर है वो तो ये वाले तो परसेंटेज एरर में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो हट जाएंगे, तो यहाँ पर थ्री डेल्टा डी अपॉन में डी इंटू में हंड्रेड यहाँ से हो जाएगा। तो फिर से वही थ्री इंटू में जीरो पॉइंट टू अपॉन में यहाँ पर सिक्स इंटू में हंड्रेड, तो इसको जब हम हल करेंगे तो वो टेन परसेंट यहाँ से निकल के आएगा। इस प्रकार हम error and measurement से संबंधित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं।